विता है जिसमें मैंने कुछ बाते लिखी हैं उस इंसान के तरफ से जो कि अब इस दुनिया में नहीं है जो कि अब इस दुनिया में नहीं है ये बाते उस इंसान के तरफ से अपनी विद्वा पत्मी के लिए सुनो क्या तुम मुझे सुन सकती हो मुझे मालूम है, मुश्किल है, बहुत मुश्किल है मगर मेरे बिना दिल लगा लोना मुझे मालूम है, मुश्किल है, मगर मेरे बिना दिल लगा लोना और मेरी एक हसरत है, पूरी करोगे कि मेरी कबर पर आकर कभी तो मुश्कुरा लोना मैं यहाँ ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ, बस तुम्हें बता नहीं सकता और मैंने पूछे हैं खुदा से, खुदा के मनसूबे तुम्हारे लिए वो बोला कि वो मसर्रत अब देर तलक तुमसे छुपा नहीं सकता यकीन मानो, हम साथ बैठ कर लिख रहे हैं एक नई सुभा तुम्हारे लिए मैं अपनी जान इस जहान में लेकर आया ही नहीं हूँ, अरे तुम भूल तो नहीं गई, तुम जान हो मेरी तो खयाल रखो मेरी जान, मेरी जान का, तुम मिट्टी के इस तरफ भी पहचान हो मेरी और मेरी एक तमन्ना है, मेरी एक तमन्ना है कि मेरी कबर पर रखा फूल अपनी जुल्फों में लगाओ, सवर लो तुम हाँ, तुम्हें अभी हक है, उतना ही हक है, कि इन फूलों का रंग अपनी सफेज साडी में भर लो ये सुर्ख लाली आँखों की उतारों, जो आँखे रो रो कर लाल पड़ गई कि ये सुर्ख लाली आँखों की उतारों फिर रुकसार पर सजाओ इसे, ये बिंदी तनहा तनहा है, अपने माथे पर जरा बिठाओ इसे और कली के जैसे लब तुम्हारे बंद पड़े हैं, कली के जैसे लब तुम्हारे बंद पड़े हैं, वक्त है अब खिलने का ये बताओ इसे, बेकुसूर दिल को आखिर कब तक बेकस रखोगी हूं, कि बेकुसूर दिल को आखिर कब तक बेकस रखोगी हूं, किसी और से मि मैं तेरे पायल की जनकार सुनना चाहता हूं मेरे सीने पर टूटी तेरी चूडियां चीकती बहुत हैं बहुत हो गया बस अब मैं तेरे कंगन की खनकार सुनना चाहता हूं अब ठीक है ना कोई बात नहीं जिन्दगी आखिर हम सब की महमान ही तो होती है जिन्दगी आखिर हम सब की महमान ही तो होती है मगर वो जो इतनी नफरतों के बाद भी इतनी खामियों के साथ भी इतनी गलतियों के बाद भी हमें कुबूल करती है देखो वो मौत भी रहमान ह तो होती है सुनो अगर तुम अभी महसूस करती हो मुझे तो सुनो अपनी महमान से इस कदर रूठी मत रहो अरे जिन्दिगी तरस गई है उससे बात करो खुदा के वास्ते तुम मौट से पहले मत मरो अच्छा ऐसा करो कि जहां मैं दफन हूँ न वहां बागीचा बना लो जहां मैं दफन हूँ वहां बागीचा बना लो फिर मेरी कबर में खुश्बू होगी मगर फूलों को तूटना नहीं पड़ेगा तु आती रहा करना तुझे भी रंगों से छूटना नहीं पड़ेगा तु खोल कर देख कभी घर अपना भी, तुझे सुकून यू रो रोकर मेरी कब्र से लूटना नहीं पड़ेगा, तु नूर है, बेकुसूर है, आस्मान की तरफ देख तो सही एक दफ़ा, तुझे पंखों से अपने रूटना नहीं पड़ेगा, और ये आखरी कुछ पंख्तियों में बातें, तो अभी भी वो मरा हुआ इंसान उसी से कह रहा है, मगर इन पंख्तियों में एक सवाल है, जो कि उस इंसान से नहीं है, ये सवाल समाज की सोच से है, कि क्यों, क्यों सादा श्वेत लिबास मेरे मरने पर ही तुझे मिला, आखिर क्यूं सादा श्वेत लिबास मेरे मरने पर ही तुझे मिला तू मरती तू अपनी खुद की अर्थी पर भी लाल जोडे में होती तू जलती जलती खाक जोडे में होती तू मरती तो अपनी खुद की अर्थी पर भी लाल जोडे में होती तू जलती जलती खाक जोडे में होती तू मरती तो जोड़ा पहले राख होता तू राख जोडे में होती अरे तू मरती तो अच्छा होता मर ही जाती मगर तेरी रूह भी जिस्म से आजाद जोडे में होती क्योंकि ये जीते जाकते कफन लपेट कर घूमने का तुक मुझे समझ में नहीं आता ये जीते जाकते कफन बदन पर लपेट कर घूमने का तुक मुझे समझ में नहीं आता रे तू जिन्दा है तो जी तू जिन्दा है तो जी इससे ज्यादा कुछ क्या कहूं मैं मुझे समझ में नहीं आता तू जिन्दा है तो जी